जब आप ITR offline utility से फाइल करते हैं, चाहे वो ITR यू हो या फिर ऑफलाइन एक्सेल यूटिलिटी हो, उसमें जब आप जेसॉन प्रिपेयर करते हैं, एक्सेल से जेसॉन जब आप बनाने जाते हैं तो वहां पे जेसॉन तो आपकी बन जाती है, बट जब आप उस फोल्डर में जाके चेक करते हैं तो आपको वो जेसॉन मिलती ही नहीं है। ना ये विंडोज़ की एरर होती है। आज आपको बताने वाला हूँ कैसे ये एरर आपको ठीक करनी है और कैसे आपको अपनी जेसॉन जो आपने बनाई है ऑफलाइन यूटिलिटी से वो शो होगी आपके सिस्टम में। हे गाइस, मैं हूं विवेक फ्रॉम FinTaxPro, जहां पर हम बात करते हैं फाइनेंस एंड Taxation की। Without any further do start करते हैं आज के सेशन को। सबसे पहले यहां पे आपको जाना है सेटिंग्स में, एंड यहां पे आप टर्न ऑन विंडो फीचर जो है, टर्न विंडो feature on और ऑफ डायरेक्टली आप यहां से भी जा सकते हो। दूसरा ऑप्शन ये है कि आप यहां से सेटिंग्स पे जाइए, ये थोड़ा सा लेंदी प्रोसेस होता है। सेटिंग में जा कर के आप यहाँ से कंट्रोल पैनल में जाइए, कंट्रोल पैनल में जा कर के आप जो है उसको सर्च कर सकते हैं। कंट्रोल पैनल में यहाँ से आप जाएंगे, मैं आपको दोनों प्रोसेस बता देता हूँ। कंट्रोल पैनल में जाके आपको प्रोग्राम एंड फीचर दिखेगा, यहाँ पे आप जाएंगे, यहाँ पे टर्न ऑन विंडो फीचर आपको यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे दिख रहा होगा, यहाँ पे आपको जाना है, या फिर सिंपली आप सर्च में सर्च कर लीजिए turn window feature on and off. इसके बाद में पहला ऑप्शन आपको दिखेगा dot net framework 3.5 included, dot net 2.0 and 3.0। इसको आप पहले सेलेक्ट कीजिए। तीनों ही ऑप्शन आपको सबसे पहले सेलेक्ट करने हैं, उसके बाद इसको ओके कर देना है। तो यहाँ पे कुछ फाइल्स डाउनलोड होगी। पहला ऑप्शन आएगा let window update download the file for you, download होने दीजिए एक बार। डाउनलोड होने के बाद अप्लाइंग चेंजेस होंगे, तो चेंजेस हमारी विंडोज़ में एक बार अप्लाई होंगे, तो इसमें भी थोड़ा सा टाइम लगेगा, इसको हम होने देते हैं। तो जैसे ही आपका ये प्रोसेस कंप्लीट होगा, Windows completed the requested change. ध्यान रखिएगा आपका नेट से कनेक्ट होना चाहिए, वाईफाई से आपका कनेक्शन होना चाहिए, तभी ये प्रोसेस पूरा आपका कंप्लीट होगा। जब आप ये प्रोसेस कर लें उसके बाद में आपको जाना है ब्राउजर पर, एंड यहाँ पर ये लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो dotnet फ्रेमवर्क की कुछ फाइल्स होती हैं जो मिसिंग होती है, उसकी वजह से भी ये इशू आता है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से डाउनलोड कर लेना उन फाइल्स को एंड इंस्टॉल करना है अपने सिस्टम में। तो यहाँ से डाउनलोड्स में हमारी ये फाइल सेव हो जाएंगी। सो, यहाँ पर देखिए फाइल हमारी आ, आ गई है। फाइल पे आपको राइट क्लिक करना है, रन एज एडमिनिस्ट्रेटर पे आपको क्लिक करना है एंड यहाँ पर येस कर देना है। तो ये फाइल्स जितनी भी फाइल्स हैं ये आपके सिस्टम में क्या हो जाएंगी, इंस्टॉल हो जाएंगी। बट अभी रुकिए, अभी आपको काम नहीं करना। उसके बाद आपको सिस्टम को एक बार रीस्टार्ट करना है। तो मैं फटाफट से सिस्टम एक बार रीस्टार्ट करके फिर आता हूँ। रीस्टार्ट करना बहुत मैंडेटरी है, अदरवाइज आपका काम नहीं होगा। सो गाइस, सिस्टम हमारा रीस्टार्ट हो चुका है। अब हम दोबारा से अपनी फाइल पर जाएंगे। ये फाइल हमने सेव की है, ओपन करेंगे अपनी एक्सेल को। यहाँ पर सारी कैलकुलेशन हमने की हुई है। सो, हम क्या करेंगे, यहाँ पर लास्ट में जा कर के कैलकुलेशन हमारी पूरी ओके है, जस्ट हमको जनरेट जेसॉन पे क्लिक करना है एंड ये हमको अलर्ट देगा एक बार। अलर्ट के बाद में सेव जेसॉन का ऑप्शन आ जाएगा, सेव जेसॉन पे क्लिक करेंगे एंड इसको ओके कर देंगे। तो अब चेक करते हैं हमारी जेसॉन जो है, देखिए यहाँ पे आप देखेंगे, ये देखिए ये वाली फाइल, नीचे वाली फाइल ये वाली जो फाइल है JSON फाइल हमारी यहाँ पर जनरेट हो गई है। प्रॉपर्टीज़ में आप देखोगे JSON फाइल है। इस JSON फाइल को आपको अपलोड करना है पोर्टल पे, अपनी रिटर्न फाइल करनी है। सो दो दिन से काफ़ी परेशानी मेरे को भी हो रही थी जब से मैंने सिस्टम चेंज किया, JSON यहाँ पर जनरेट ही नहीं हो रही है। तो वो आपके विंडोज़ का टेक्निकल इशू होता है। आ, ये दो स्टेप आपको सिंपल से करने हैं। पहले तो जो विंडो की सेटिंग है उस सेटिंग में जाकर के आपको जो दो चीज़ें मैंने बताई उनको टर्न ऑन कर लीजिएगा। उसके बाद में आपको जाना है डॉट नेट के कुछ फ्रेमवर्क्स हैं जिसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उन फ्रेमवर्क को इंस्टॉल कर लेना है, सिस्टम रीस्टार्ट करना है, देन आप जनरेट करेंगे, JSON सेव करेंगे तो आपकी JSON यहाँ पर सेव हो जाएगी। आशा करता हूँ गाइस आपको समझ में आया होगा टेक्निकल इशू कैसे रिजॉल्व करना है आपको अगर आप ऑफलाइन ITR फाइल कर रहे हैं एक्सेल यूटिलिटी की हेल्प से। Thank you so much guys for joining today session, have a great time, हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए और ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए फॉलो कर लीजिए FinTaxPro को। Bye bye, take care.